सौतेली माँ की घमंडी बेटी। एक समय की बात है, दूर किसी गांव में माधव नाम का एक किसान अपनी पत्नी सुमन के साथ रहता था। उनकी एक छोटी सी बेटी थी जिसका नाम था माला। माधव हर रोज सुबह खेतों में काम करने जाता और दिन भर अपने परिवार के लिए मेहनत करता। ऐसे ही एक दिन माधव सुबह सवेरे खेतों में काम करने गया, तब उसे एक बच्चे की रोने की आवाज सुनाई दी। माधव ने यहाँ वहाँ देखा तो उसे खेतों के बीच एक प्यारी सी बच्ची रोती हुई दिखाई दी। उस बच्ची को देख माधव ने फौरन बच्ची को गोद में उठाया और अपनी पत्नी सुमन के पास ले गया। बच्ची को देख सुमन बोली, अरे ये तुम किसकी बच्ची को उठा लाए?
ये बच्ची मुझे खेतों में रोते हुए मिली, बेचारी भूख से बिलख रही थी, इसलिए मैं इसे घर ले आया। देखो ना कितनी प्यारी बच्ची है।
तुम्हें पता है ना हमारे पहले से एक बेटी है, तो तुमने कैसे सोच लिया कि हम इस लड़की को पाल पोस सकेंगे?
तुम चिंता मत करो, मैं इन दोनों बच्चियों का पालन पोषण अच्छे से करूंगा।
माधव ने उस बच्ची का नाम रखा वैशाली। माधव वैशाली को अपनी बच्ची की तरह प्रेम करता था। वहीं सुमन वैशाली को नफरत की निगाहों से देखा करती। कुछ सालों बाद माला और वैशाली दोनों बड़ी हो गई। दोनों दिखने में बहुत ही सुंदर थी, लेकिन माला अपनी माँ की तरह घमंडी थी। वहीं वैशाली अपने पिता की तरह नेक और दयालु थी। समय बीतने के साथ साथ माधव बीमार रहने लगा और जल्द ही चल बसा। वैशाली पिता माधव के बेहद करीब थी। पिता की मृत्यु के बाद वो पूरी तरह टूट गई। वहीं सुमन की नफरत पहले से भी ज्यादा बढ़ गई। तू मनहूस है, तेरी वजह से मैंने अपना पति को खो दिया।
माँ, आप ये क्या कह रही हैं? <laughs>
मुंह बंद कर, समझी? अब इस घर में तुझे रहना है तो तुझे घर के सारे काम करने पड़ेंगे, वरना तू इस घर से जा सकती है। सुमन ने वैशाली के साथ एक नौकरानी की तरह व्यवहार करना शुरू कर दिया। वो उसे बचा कुचा खाना खाने को मजबूर करती और लगातार उससे काम करवाती। रोजमर्रा के कामकाज के अलावा वैशाली को हर रोज दो बार पीने का पानी लेने कुएं पर जाना पड़ता। वो भी घर से डेढ़ मील दूर पैदल चलकर पानी से भरा भारी मटका लाना पड़ता। एक दिन कड़ी धूप में वैशाली पीने का पानी लेने जब कुएं पर गई तो थक कर कुएं के पास बैठ गई और रोने लगी। तभी एक बूढ़ी औरत उसके पास आई और बोली, बिटिया बड़ी प्यास लगी है, क्या तुम अपने घड़े में से मुझे थोड़ा पानी पिला सकती हो?
हाँ, क्यों नहीं अम्मा, एक मिनट रुकिए।
ये कहते हुए वैशाली ने अपने आंसू पोंछे और मटके में पानी भर बूढ़ी अम्मा को पिलाया। पानी पीने के बाद बूढ़ी अम्मा खुश होते हुए बोली, तुम बहुत ही नेक और दयालु हो बेटी। तुमने इतनी कड़ी धूप में मुझ बुढ़िया को पानी पिलाया, तुम इनाम की हकदार हो। जब भी तुम दुखी होगी और तुम्हारे आंखों से आंसू बहने लगेंगे, तब तुम्हारे आंसू हीरे और मोती में बदल जाएंगे। ये कहते हुए बूढ़ी औरत एक सुंदर परी में बदल गई। ये देख वैशाली हक्की बक्की रह गई और इससे पहले वो कुछ बोल पाती, परी मुस्कुराते हुए वहां से गायब हो गई। फिर वैशाली जब घर पहुंची तो सुमन गुस्से में तमतमाते हुए बोली, कुएं से पानी लाने में तूने इतनी देर कैसे लगा दी? क्या तुझे पता नहीं मैं और मेरी बेटी कितनी देर से प्यासी बैठी है? हाँ, एक भी काम समय पर नहीं करती। अब देख क्या रही है, जा रसोई में और खाना बनाने की तैयारी कर। वैशाली रोते हुए रसोई घर में दाखिल हुई और पानी से भरा हुआ मटका एक तरफ रखा और रोने लगी। और जैसा कि सुंदर परी ने कहा था, उसके आंसू चमचमाते हीरे और मोती में बदल गए। तभी सुमन रसोई घर में दाखिल हुई और उसने वैशाली की आंखों से हीरे मोती गिरते हुए देख लिया। ये क्या, मैं कोई सपना तो नहीं देख रही? ये तुम्हारे आंखों से हीरे और मोती कैसे गिर रहे हैं? क्या तू कहीं से जादू टोना सीख कर आई है? तब वैशाली ने कुएं पर घटी सारी घटना के बारे में माँ सुमन को सब बताया, जिसे सुन सुमन की आंखें खुशी से चमक उठी और उसने अपनी बेटी माला को अपने पास बुलाया और कहा, बेटी माला जल्दी इधर आ, हम दोनों भी जल्दी अमीर बनने वाले हैं। कहाँ हो तुम, जल्दी इधर आ। तभी माला सच संवर कर इतराते हुए बोली,
क्या कहा माँ, हम अमीर बनने वाले हैं? ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर कैसे?
हाँ बहुत जल्द। उसके लिए तुम तुरंत अभी उस कुएं पर जाओगी, फिर हम पूरी जिंदगी ऐश करेंगे। <laughs>
माँ, मैं कुएं पर नहीं जाऊंगी। पता है कुआं कितनी दूर है? पैदल चलते चलते मेरे पाँव में छाले पड़ जाएंगे, फिर मेरी शादी राजकुमार से कैसे होगी?
बिटिया, बस एक बार ही तो तुम्हें वहां तक जाना है। देखो, तुम नहीं चाहती तुम्हें भी वो बूढ़ी औरत इनाम में आंखों से हीरा और मोती गिरने का वरदान दे, जैसा कि इस मनहूस को मिला है। तुम्हें बस कुएं में जाकर पानी भरना होगा और जब कोई बूढ़ी औरत तुमसे पानी मांगे उसे पिला देना, फिर तुम्हें भी इनाम में वरदान मिलेगा। <laughs>
ठीक है माँ, अगर ऐसी बात है तो मैं अभी जाती हूँ।
माला घर पर रखा सबसे सुंदर मटका लेकर कुएं की ओर जाने के लिए निकल पड़ी। चलते चलते कड़ी धूप में माला पसीने से तरबतर हो गई।
ओह, मेरा सारा मेकअप उतर गया और पैरों में भी दर्द होने लगा। वरदान पाने के लिए कितना मेहनत करना पड़ता है, आज पता चला।
फिर जब वो कुएं के पास पहुंची तो थक कर कुएं के पास बैठ गई। तभी वहां सुंदर वेशभूषा पहने हुए एक लड़की आई और बोली, सुनो बहन, क्या तुम मुझे पानी पिला सकती हो? मुझे बहुत प्यास लगी है। माला ने सिर से लेकर पांव तक उस लड़की को देखा और गुस्से से बोली,
मैं तुझे पानी क्यों पिलाऊं? मैं तुझे पानी पिलाने वाली दिखाई देती हूँ? चली जाओ यहाँ से। हाँ।
तुम निहायती बदतमीज और घमंडी लड़की हो। मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि जब तुम बोलना चाहोगी तब तुम बस मेंढक की तरह टरटराने लगोगी। ये कहते हुए लड़की परी में बदल गई और गायब हो गई। फिर जैसे ही माला ने अपना मुंह खोला तो वो मेंढक की तरह टरटराने लगी। फिर वो रोते रोते घर की ओर भागी, लेकिन रोने की आवाज के बदले टरटराने की आवाज ही निकल रही थी। जब वो टरटराते हुए घर पहुंची तो सुमन हैरानी से बोली, क्या हुआ बेटी, तुम ये कैसी आवाज निकाल रही हो? माला ने बोलने की कोशिश की पर वो फिर से टरटराने लगी। ओह मेरी बेटी, रोना बंद करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मुझे पता है ये सब इस मनहूस की वजह से हुआ है। समय आने पर तुझे इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब जा और जंगल से लकड़ी लेकर आ, मेरी बेटी भूख से तड़प रही है। सुमन की बातें सुन वैशाली को बहुत बुरा लगा और रोते रोते घर से बाहर भागी। वो जाते जाते हीरे और मोती गिराते हुए गई। एक सुबह घर के आंगन में वैशाली फूलों को पानी देते हुए गाना गा रही थी।
पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में।
तभी वहां से घोड़े पर सवार सूरजगढ़ राज्य का राजकुमार युग गुजर रहा था। उसने वैशाली को दूर से गाना गाते हुए देखा, लेकिन वो वैशाली को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाया। राजकुमार युग मुस्कुराया, वो उसकी मधुर आवाज से मंत्रमुग्ध हो गया।
वाह, कितनी मधुर आवाज है, बिल्कुल सुरीली कोयल की तरह। मैं एक बार उससे मिलना चाहता हूँ।
राजकुमार युग वैशाली से मिलने के लिए बहुत उत्साहित था। उसने अपना घोड़ा वैशाली के घर की ओर मोड़ा। तब तक वैशाली घर के अंदर जा चुकी थी। जैसे ही राजकुमार युग वैशाली के घर पहुंचा, तभी आंगन में बैठी सुमन ने राजकुमार युग को वहां देख खुश होते हुए बोली, आइए राजकुमार, आपका स्वागत है। आप यहाँ कैसे?
मैंने अभी कुछ देर पहले ये आंगन में एक लड़की को गाना गाते हुए देखा था। उसकी आवाज इतनी मधुर और सुरीली थी, मैं यहाँ खिंचा चला आया। मैं उससे मिलना चाहता हूँ।
तब सुमन को सोचते हुए बोली, वो मेरी बेटी है राजकुमार, मैं अभी अपनी बेटी को बुलाकर लाती हूँ। ये कहते हुए सुमन मुस्कुराते हुए फौरन घर के अंदर गई और अपनी बेटी माला से बोली, माला जल्दी से तुम वैशाली के कपड़े पहन लो, राजकुमार तुमसे मिलना चाहते हैं, पर ध्यान रहे तुम अपना मुंह मत खोलना, क्या पता तुम्हारा राजकुमार से शादी करने का सपना आज ही पूरा हो जाए। <laughs> फिर जब माला वैशाली के कपड़े पहनकर राजकुमार युग के सामने गई, तब राजकुमार युग ने उसे देखते ही कहा,
ओह, तुम्हारी आवाज बहुत ही मधुर है। इसने मेरे दिलो दिमाग पर जादू कर दिया। मुझे तुम्हें अपनी दुल्हन बनाने में बहुत खुशी होगी। क्या तुम अपनी सुरीली आवाज में मुझे गाना सुना सकती हो?
माला सुंदर राजकुमार युग को देखकर अपना सूद-बूद खो बैठी और उत्साहित में जैसे ही गाना गाने के लिए मुंह खोला, वो फिर से टरटराने लगी। ये देख राजकुमार युग गुस्से से बोला,
ये कैसा मजाक है? क्या तुम मेरा अपमान कर रही हो? तुम्हें इस दुष्टता का दंड जरूर मिलेगा।
इतने में वैशाली बाहर आई और बोली,
राजकुमार, कृपया मेरी बहन को माफ कर दो, इसमें इसकी कोई गलती नहीं।
ये कहते हुए वैशाली ने राजकुमार युग को सारी सच्चाई बताई। वहीं वैशाली की सुंदरता देख राजकुमार युग अपना दिल दे बैठा और बोला,
तो क्या तुम मेरे लिए गाना गा सकती हो?
फिर वैशाली ने अपनी सुरीली आवाज में दोबारा से वही गाना गाया।
पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में।
राजकुमार युग उसकी आवाज से बहुत प्रभावित हुआ और बोला,
तुम्हारी आवाज इतनी ही सुंदर है जितनी कि तुम। मैं तुम्हें अपनी पत्नी बनाना चाहता हूँ। क्या तुम मुझसे विवाह करोगी?
मुझे माफ करें राजकुमार, मैं आपका प्रस्ताव नहीं स्वीकार कर सकती। आप मेरी बहन से शादी कर लें, नहीं तो इसका दिल टूट जाएगा। इसका सपना है कि इसकी शादी एक राजकुमार से हो।
मैं तुम्हारी मक्कार बहन से शादी नहीं कर सकता।
ये सुन वैशाली हाथ जोड़कर आसमान की ओर देखते हुए परी को याद कर विनती करने लगी।
हे परी, कृपया मेरी पुकार सुनो। मेरी बहन की गलती की सजा आप मुझे दे दो, लेकिन उसे ठीक कर दो।
वैशाली को अपने लिए प्रार्थना करते देखकर माला ने रोते हुए उसे गले से लगा लिया। तभी उनके सामने वही सुंदर परी प्रकट हुई। वैशाली, तुम दुखी मत हो, मैं तुम्हारी बहन की आवाज पहले जैसे कर देती हूँ। ये कहते हुए परी ने अपनी जादुई छड़ी घुमाई और माला की आवाज लौट आई।
अरे वाह, मेरी आवाज! अब मैं पहले की तरह बोल सकती हूँ। परी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
माला की बात सुन परी मुस्कुराई और गायब हो गई। फिर राजकुमार युग ने घुटनों में बैठकर वैशाली से कहा,
वैशाली, मुझे तुम जैसी सुंदर और नेक दिल लड़की कहीं नहीं मिलेगी। प्लीज मेरा प्रस्ताव स्वीकार करो, मुझसे शादी कर लो। और जहाँ तक तुम्हारी बहन का सवाल है, मेरा छोटा भाई राजकुमार विराट उससे शादी करने के लिए तैयार होगा और वो उसे खुश रखेगा।
राजकुमार युग की बात सुन वैशाली ने खुशी से हामी भर दी। ये सब देख सुमन को भी अपने किए पर बहुत पछतावा हुआ और उसने वैशाली से माफी मांगी। फिर एक शानदार विवाह का आयोजन हुआ और दोनों बहनों की शादी बड़ी ही धूमधाम से दोनों राजकुमारों के साथ हो गई। उसके बाद दोनों बहनें राजमहल में खुशी खुशी अपने जीवन बिताने लगी।
बादलों में बसी जादुई नगरी में सभी परियां खुशी खुशी रहती थी। उनकी दुनिया बुरी शक्तियों के साए से पूरी तरह सुरक्षित थी, क्योंकि रानी परी ईवा के पास एक दिव्य मणि थी, जिसकी वजह से पूरा परिलोक एक सुरक्षा कवच से घिरा हुआ था। रानी परी ईवा की एक बेटी थी जिसका नाम नोरा था। वो भी अपनी माँ की तरह जादुई शक्तियों से परिपूर्ण थी।
कुछ समय बाद रानी परी ईवा ने एक दूसरी बेटी को जन्म दिया और नाम रखा अलीना। पर बदकिस्मती से परिलोक में जन्म लेने के बाद भी उसके पास अपनी माँ ईवा और बड़ी बहन नोरा की तरह शक्तियाँ नहीं थी, वो शक्तिहीन थी। रानी ईवा को जब ये बात पता चली तो उन्हें बहुत बड़ा आघात लगा, जिस वजह से वो अपनी छोटी बेटी अलीना पर कम ध्यान देने लगी। अलीना जब थोड़ी समझदार हुई तो माँ का बड़ी बहन नोरा की तरफ ज्यादा लगाव देख दुखी रहने लगी। ऐसे ही एक दिन अलीना अकेले कमरे में उदास बैठी सोच रही थी।
मेरी दीदी कितनी लकी है, उसके पास कितनी सारी जादुई शक्तियाँ हैं और सभी उससे कितना प्यार करते हैं, और एक मैं हूँ, मेरे पास एक भी जादुई शक्ति नहीं है।
अलीना ये सोच रही थी, तभी कमरे में उसकी बड़ी बहन नोरा आई और बोली, क्या बात है मेरी प्यारी सी बहन, चलो मेरे साथ बगीचे में एक साथ मिलकर खूब खेलेंगे।
क्या सच में दीदी? चलो चलते हैं, बड़ा मजा आएगा, वहाँ चलकर तितलियाँ पकड़ेंगे।
इतने में वहाँ रानी परी ईवा आई और बोली, ओह नोरा, तुम यहाँ हो, चलो मेरे साथ, मुझे तुम्हें एक खास जगह लेकर जाना है। पर माँ, मुझे अलीना के साथ खेलना है। तुम आने वाले समय में परिलोक की रानी बनने वाली हो, वैसे भी अब तुम बड़ी हो गई, तुम्हें बगीचे में अलीना के साथ खेलना शोभा नहीं देता, चलो मेरे साथ। ये सुनते ही अलीना का खिला हुआ चेहरा मुरझा गया। नोरा को भी बहुत बुरा लगा, पर माँ के कहने पर उसे मजबूरन वहाँ से जाना पड़ा। ऐसे ही समय बीत रहा था और देखते ही देखते अलीना अठारह वर्ष की पूरी हो गई। सुबह सुबह जब अलीना नींद से जागी तो वह बहुत खुश थी, क्योंकि आज उसका जन्मदिन था।
आज माँ और दीदी ने मेरे लिए जरूर बहुत बड़ा सरप्राइज रखा होगा। मैं जल्दी से तैयार होकर हॉल में जाती हूँ।
अलीना ने सुंदर सा गाउन पहना और फटाफट दौड़ते हुए हॉल में गई, लेकिन वहाँ ना तो कोई डेकोरेशन था ना तो कोई सरप्राइज, यहाँ तक कि किसी ने भी उसे विश तक नहीं किया। वो उदास होते हुए बगीचे में गई, तभी उसे वहाँ अपनी बड़ी बहन नोरा दिखाई दी, जो बगीचे में अपनी शक्तियों का अभ्यास कर रही थी। वो दौड़ते हुए उसके पास गई और बोली,
दीदी पता है आज मेरा।
इतने में रानी परी ईवा वहाँ आई और बोली, तुम्हें कितनी बार कहा है अपने कक्ष में रहा करो, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा वो अपनी जादुई शक्ति का अभ्यास कर रही है। आने वाले समय में अकेले नोरा को ही राजगद्दी संभालनी है। ये सुन अलीना रोते हुए बोली,
माँ आप जब देखो मुझ पर गुस्सा करती रहती हो, मैं भी तो आपकी बेटी हूँ, लेकिन आप सिर्फ दीदी से ही प्यार करती हो। आपको तो इतना भी नहीं पता कि आज मेरा जन्मदिन है।
अगर आप मुझसे इतनी ही नफरत करती हो तो आपने मुझे जन्म ही क्यों दिया?
ये कहते हुए अलीना रोते हुए अपने कमरे में चली गई, पर वो इतनी दुखी थी कि वो ज्यादा देर कक्ष में नहीं रह पाई और दुखी होकर परिलोक के सुरक्षा कवच के घेरे से बाहर काफी दूर भटकते भटकते एक घने जंगल में चली गई। वो भूखी और प्यासी होने के साथ साथ काफी डरी हुई भी थी। तभी उसे डरावनी आवाजें सुनाई देने लगी। इतने में एक घनी झाड़ियों के पीछे से एक जंगली कुत्ता बाहर आया और अलीना घबराकर जमीन पर गिर गई और मदद के लिए चिल्लाने लगी। जंगली कुत्ता अलीना पर हमला करने ही वाला था। इतने में एक सुंदर औरत वहां आई और जंगली कुत्ते को अपने हाथों में पकड़े डंडे से मारकर दूर भगा दिया। तुम ठीक तो हो ना?
ओह, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी जान बचाई।
तुम पहले ये बताओ, इस खतरनाक घने जंगल में अकेले तुम क्या कर रही हो तबला बजाकर?
दरअसल मैं परिलोक की रानी परी ईवा की छोटी बेटी अलीना हूँ, पर मुझे कोई भी परिलोक में प्यार नहीं करता। यहाँ तक कि मेरी माँ भी नहीं करती, क्योंकि मेरे पास कोई भी जादुई शक्ति नहीं है। और आज जब मेरा अठारहवां जन्मदिन है, किसी ने मुझे विश भी नहीं किया, बल्कि आज के दिन माँ ने मुझे खूब डांटा।
चुप हो जाओ प्यारी राजकुमारी, मेरे पास एक तरकीब है जिससे तुम्हारे पास भी जादुई शक्तियाँ आ जाएगी और सब तुमसे प्यार करने लगेंगे तबला बजाकर। <laughs>
क्या सच में? पर कैसे?
अगर तुम परिलोक की दिव्य मणि लेकर मुझे दोगी तो मैं अपनी शक्तियों से उस मणि के अंदर की सारी शक्तियाँ तुम्हें दे दूंगी, क्योंकि मैं एक जादूगरनी हूँ। फिर तुम्हारे अंदर भी बाकी परियों की तरह जादुई शक्तियाँ आ जाएगी तबला बजाकर। <laughs>
दिव्य मणि? पर वो तो परिलोक की सुरक्षा कवच है, मैं कैसे ला सकती हूँ? माँ को पता चलेगा तो वो मुझे बहुत मारेंगी।
तुम्हें वो दिव्य मणि कुछ देर के लिए ही तो लानी है, फिर थोड़ी देर बाद वापस अपने साथ ले जाना। अगर तुम चाहती हो तुम्हारी माँ तुम्हें भी तुम्हारी बड़ी बहन की तरह प्यार करे और तुम्हारे पास भी जादुई शक्तियाँ हो, तो तुम सोच लो तुम्हें क्या करना है। मैं तो तुम्हारे भले के लिए ही बोल रही हूँ तबला बजाकर। <laughs> एलिना जादूगरनी तंबोला की बातों में आ गई और बोली,
ठीक है, मैं कल दिव्य मणि लेकर आऊंगी, तुम मेरा यहीं पर इंतजार करना।
पर मेरी एक बात का ध्यान रखना, दिन में नहीं रात के समय ही आना, तब सभी सो रहे होंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अच्छा, अब तुम अपने परिलोक वापस लौट जाओ, किसी को पता चल गया तो गड़बड़ हो जाएगी तबला बजाकर।
पर मैं परिलोक जाऊं कैसे? मैं रास्ता भटक गई हूँ।
अच्छा रुको, डिंग डोंग गिली गिली गप्पा शो। ये कहते हुए जादूगरनी तंबोला ने अपना जादुई डंडा घुमाया और जादुई कालीन प्रकट हो गया।
एलिना खुश होते हुए जादूगरनी तबोला से विदा लेकर जादुई कालीन में बैठकर वापस परिलोक लौट गई। वहीं जादूगरनी तबोला की हंसी से पूरा जंगल गूंज उठा। <laughs> अब मेरा सपना जल्दी पूरा हो जाएगा, फिर परिलोक की रानी मैं बनूंगी। <laughs> ग्रेट जादूगरनी तबोला। <laughs> तबला बजाकर। उधर एलिना परी जादूगरनी तबोला के बिछाए जाल में फंस गई। फिर अगले दिन उसने चुपके से माँ के कमरे से दिव्य मणि चुराई और रात होते ही जंगल जा पहुंची।
तुम कहाँ हो जादूगरनी? देखो, मैं ले आई जादुई मणि। अब जल्दी से मुझे भी बाकी परियों की तरह जादुई शक्ति की मालकिन बना दो।
इतने में जादूगरनी तबोला प्रकट हुई और हंसते हुए बोली, तुम आ गई? मैं तुम्हारा कब से इंतजार कर रही थी। तुम दिव्य मणि ले आई तबला बजाकर। <laughs>
हाँ, ये देखो ये दिव्य मणि। अब तुम जल्दी से मुझे भी शक्तिशाली परी बना दो। अब मुझसे और इंतजार नहीं हो रहा।
तो फिर देर किस बात की, जल्दी से मणि मुझे सौंप दो, फिर देखना मेरा कमाल तबला बजाकर। <laughs> जैसे ही एलिना परी ने जादुई मणि दुष्ट जादूगरनी तबोला के हाथों में सौंपी तो वो अपने असली रूप में आकर भयानक हंसी हंसते हुए बोली, <laughs> बेवकूफ परी, आखिर तुम मेरे जाल में फंसी गई। तूने कितनी आसानी से मेरी बातों में आकर दिव्य मणि मेरे हवाले कर दिया। अब मुझे परियों की रानी बनने से कोई नहीं रोक पाएगा, तेरी माँ भी नहीं। <laughs> तबला बजाकर। <laughs> जैसे ही जादूगरनी तंबोला ने अपना काला जादू दिव्य मणि पर किया, तभी अचानक परिलोक का सुरक्षा घेरा अपने आप टूट गया। ये देख तबोला जादूगरनी अलीना को अपने साथ लेकर परिलोक ले गई और रानी परी ईवा को युद्ध के लिए ललकारने लगी। रानी परी, देख मैं वापस आ गई। अब तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी क्योंकि मेरे पास दिव्य मणि है। <laughs> तबला बजाकर। ये कहते हुए जादूगरनी तबोला एलिना को अपने साथ लिए परी महल में दाखिल हुई। रानी परी ईवा अपनी बेटी अलीना को जादूगरनी तबोला के साथ देख बौखला गई। तबोला, तेरी इतनी हिम्मत, छोड़ दे मेरी बेटी अलीना को। <laughs> छोड़ दूंगी, इतनी भी जल्दी क्या है। <laughs> पहले मैं परियों की रानी का ताज तो पहन लूं तबला बजाकर।
ये कहते हुए जादूगरनी तबोला ने रानी परी ईवा पर हमला किया। दिव्यमणि होने की वजह से रानी परी ईवा जादूगरनी तबोला का वार झेल नहीं पाई और घायल हो गई। इतने में रानी परी ईवा की बड़ी बेटी नोरा ने भी अपनी जादुई शक्तियों का प्रयोग किया, पर जादूगरनी तबोला की शक्ति के सामने वो भी टिक नहीं पाई और जख्मी हो गई। अपनी माँ और बड़ी बहन को मुसीबत में देख अलीना से रहा नहीं गया। फिर उसने पूरी ताकत से जादूगरनी तबोला को धक्का दिया और उसके कमरे में रखा जादुई डंडा फुर्ती से तोड़ दिया। बेवकूफ परी, तूने मेरा जादुई डंडा तोड़कर अच्छा नहीं किया।
दुष्ट जादूगरनी, तूने मेरी माँ और दीदी को चोट पहुँचाने की हिम्मत कैसे की?
कोई बात नहीं, दिव्य मणि तो मेरे पास है ना, तबला बजाकर। <laughs>
मैं तुझसे दिव्य मणि लेकर ही रहूंगी।
ये कहते हुए अलीना जादूगरनी तबोला से दिव्य मणि लेने के लिए झपटी। छीना झपटी में दिव्य मणि दूर जा गिरी। ये देख रानी परी ईवा ने दिव्य मणि को फौरन अपने कब्जे में कर लिया। अरे मेरी मणि, वो भी मेरे हाथों से निकल गई। बेवकूफ परी, ये सब तेरी वजह से हुआ है, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। रुक जा दोस्त तबोला, अब तू किसी का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। अब तेरी सारी शक्तियां खत्म हो चुकी है, तबला बजाकर। ये कहते हुए रानी परी ईवा ने अपनी बेटी नोरा के साथ मिलकर तबोला पर हमला किया और देखते ही देखते तबोला जलकर भस्म हो गई। इस तरह सब कुछ ठीक हो गया। रानी परी ईवा ने बड़े प्यार से अलीना को गले लगाते हुए बोली, अलीना मुझे माफ कर दो, मैंने हमेशा तुम्हें नजरअंदाज किया, पर मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। एलिना मेरी प्यारी बहना, तुम सबकी आंखों का तारा हो और तुम्हें पता है तुम्हारे पास एक जादुई शक्ति है।
जादुई शक्ति?
हाँ मेरी बच्ची, तुम्हारे पास एक अदृश्य शक्ति है और वो शक्ति है प्यार की। माँ ईवा की बात सुन अलीना के चेहरे पर मुस्कान आ गई। रानी परी ईवा ने कुछ समय बाद परिलोक की राजगद्दी अपनी दोनों बेटियों के हाथों सौंप दी। फिर दोनों बहनों ने मिलजुल कर परिलोक पर कई सदियों तक शासन किया। उज्जैनपुर के जंगलों में गायत्री नाम की एक नागिन हजार सालों से अपने नागमणि की रक्षा करने के लिए इंसानों से दूर अपनी एक अलग ही दुनिया में रह रही थी। परंतु हर शिवरात्रि को नागिन गायत्री इंसानी रूप धारण करके उज्जैनपुर के शिव मंदिर में शिव की पूजा करने जाया करती थी। इसी तरह एक बार महाशिवरात्रि के अवसर पर नागिन गायत्री शिवजी की पूजा करने के लिए शिव मंदिर में जाती है और शिवजी की पूजा करते हुए बोलती है, हे भोलेनाथ, आपके द्वारा दी गई शक्ति नागमणि की रक्षा करते हुए मुझे हजार वर्ष से भी अधिक हो गई हैं। आप अपना आशीर्वाद मुझ पर हमेशा बनाए रखिएगा ताकि आगे भी मैं नागमणि की रक्षा कर सकूं। गायत्री शिव जी की पूजा कर ही रही होती है कि तभी उसे एक छोटी बच्ची के रोने की आवाज सुनाई देती है, जिसके बाद वो इधर उधर नजरें घुमाती है। वो देखती है कि मंदिर की सीढ़ियों पर एक छोटी सी बच्ची है जो बहुत रो रही है। गायत्री उस बच्चे को तुरंत गोद में उठा लेती है और मंदिर के पुजारी के पास जाकर बोलती है, पुजारी जी, ये बच्ची किसकी है? इसको किसने इस तरह मंदिर की सीढ़ियों पर लिटा रखा है? क्या आप जानते हैं इसके माता पिता कौन है?
नहीं बेटा, मैं इसके माता पिता को तो नहीं जानता, लेकिन वो जो भी है बड़े ही निर्दयी हैं। इतनी प्यारी फूल सी बच्ची को यहाँ छोड़कर चले गए।
इतनी नन्ही सी बच्ची को कोई कैसे छोड़ सकता है?
बेटा, आज के समय में लोगों को देवियाँ सिर्फ मूर्ति के रूप में ही अच्छी लगती है। अगर वही देवी उनके घर पर कन्या बनकर जन्म ले ले तो वो उनके लिए बोझ बन जाती है।
पुजारी जी, क्या इस बच्ची को मैं अपने साथ ले जाऊं? क्योंकि मैं जंगलों में अकेली रहती हूँ। अगर मुझे इसका साथ मिल जाएगा तो मेरा जीवन भी खुशहाल हो जाएगा। हम दोनों एक दूसरे का सहारा बनकर रहेंगे और मुझे भी इस बच्ची की माँ बनने का सुख मिल जाएगा।
शिव की सबसे बड़ी भक्त नागिन अगर इस बच्ची की माँ बनना चाहती है तो भला मैं उसे रोकने वाला कौन होता हूँ। इससे मुझे कोई आपत्ति नहीं है बेटी।
ठीक है पुजारी जी, आज से इस बच्ची की जिम्मेदारी मेरी।
मुझे तुम पर पूरा भरोसा है बेटी कि तुम भले ही इस बच्ची की सगी माँ ना हो, परंतु सगी माँ से ज्यादा प्यार करोगी।
गायत्री उस बच्चे का चेहरा देखती है और बहुत खुश होती है और वो उस बच्चे का नाम पार्वती रखती है और उसे अपने साथ जंगल में ले आती है, जहां वो अपनी शक्तियों से एक नया घर बनाती है जिसके अंदर बच्चे की सुख सुविधा का और जरूरत का सारा सामान होता है, जैसे खिलौने, पालना और ऐसी बहुत सारी चीजें। उसके बाद गायत्री पार्वती को देखते हुए बोलती है, मेरी बच्ची, शायद भोलेनाथ ने यही संयोग रचा है। इतने सालों से मैंने अपना जीवन अकेले व्यतीत किया है, लेकिन अब मेरे पास तुम आ गई। तेरी ये नागिन माँ तुझे सारी खुशियाँ देगी। गायत्री पार्वती का बहुत अच्छे से ख्याल रखती है, उसको हर खतरे से बचा कर रखती है, उसका अच्छे से लालन पालन करना, समय पर दूध पिलाना और इसी तरह हर छोटी बड़ी जरूरत का ध्यान रखती है। वो अपना पूरा दिन पार्वती का ध्यान रखने में ही व्यतीत कर दिया करती थी। इसी तरह समय अपनी रफ्तार पकड़ लेता है और देखते ही देखते पार्वती बड़ी हो जाती है। गुजरते समय के साथ वो इक्कीस वर्ष की हो जाती है, लेकिन पार्वती की सुरक्षा के लिए गायत्री उसे जंगल से बाहर नहीं जाने देती थी।
जिसके कारण एक दिन पार्वती उससे बोलती है, माँ तुम मुझे इस जंगल से बाहर क्यों नहीं जाने देती हो? मेरा भी तो मन करता है ना कि मैं इस जंगल से बाहर की दुनिया देखूं। जब हम शिवजी की पूजा करने जाते हैं तो आसपास कितना अच्छा माहौल रहता है, मेरा वहाँ से वापस आने का मन नहीं करता, लेकिन तुम जबरदस्ती ले आती हो। नहीं मेरी बच्ची, इस दुनिया के लोग बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। माँ, अब मैं कोई छोटी बच्ची थोड़ी हूँ, अब मैं खुद का ख्याल रख सकती हूँ। अपनी बेटी पार्वती की ये बातें सुनकर गायत्री की आंखों में आंसू आ जाते हैं, जिसे देखकर पार्वती बोलने लगती है, ओहो माँ, तुम बहुत भोली हो, छोटी छोटी बातों पर रोने लगती हो। अच्छा ठीक है बाबा, मैं नहीं जा रही इस जंगल से बाहर, अब खुश हो जाओ। मेरी बच्ची, ये आंसू तुझे खोने के डर से निकलते हैं। मुझे डर लगता है कहीं तुम मुझसे बहुत दूर ना चली जाओ। नहीं माँ, मैं आपसे दूर कभी नहीं जाऊंगी। गायत्री इसी तरह पार्वती को हर किसी की नजरों से बचा कर रखती थी। एक रात गायत्री के सो जाने के बाद पार्वती चुपके से उठती है और खुद से ही बोलती है, जब तक मेरी माँ सो रही है तब तक क्यों ना मैं जंगल की सैर कर आऊं, क्योंकि वैसे तो माँ मुझे कहीं जाने ही नहीं देती है। गायत्री को सोता देख पार्वती इस चीज का फायदा उठाती है और अकेले ही जंगल के सैर के लिए निकल जाती है। लेकिन अचानक उसको एक लड़का दिखाई देता है, जिसको देखकर वो थोड़ा डर जाती है और बोलती है, तुम कौन हो और इस जंगल में क्या कर रहे हो? तभी वो लड़का जवाब देते हुए कहता है,
मेरा नाम विवेक है, मैं तुम्हारी तलाश में ही रोज जंगल में आता हूँ। मैंने तुम्हें पहली बार महाशिवरात्रि पर शिव जी के मंदिर में देखा था। मुझे तुम बहुत पसंद आई। जब मैंने तुम्हारे बारे में पुजारी जी से पूछा तो उन्होंने कहा तुम जंगल में रहती हो।
तुम पागल हो जो मेरे पीछे इस जंगल में आ गई। तुम्हें पता भी है यहाँ कितने सारे खतरनाक जानवर रहते हैं। मैंने यहाँ पर शेर भी देखा है, तुमको मार के कच्चा खा जाएंगे।
मुझे तुमसे बात करनी थी, मैंने तुमसे बात कर लिया, अब तो मुझे वो खा भी जाए तो कोई गम नहीं।
विवेक की बात सुनकर पार्वती हंसने लगती है। फिर विवेक कहता है,
वैसे तुमने मुझे अपना नाम नहीं बताया।
मेरा नाम पार्वती है।
तुम्हारी तरह तुम्हारा नाम भी बहुत खूबसूरत है।
इसी तरह दोनों घंटों बातें करते हैं। विवेक पार्वती को बाहरी दुनिया के बारे में बताता है और पार्वती विवेक को जंगल के बारे में बताती है। दूसरी तरफ अचानक से गायत्री की आंख खुलती है। वो देखती है कि पार्वती उसके बगल में नहीं है। वो हैरानी से उठती है और इधर उधर देखने लगती है। वो पूरे घर में देख लेती है पर उसे पार्वती कहीं नहीं मिलती। हे भगवान, मेरी बच्ची कहाँ चली गई? हे शिवजी, उसकी रक्षा करना।
गायत्री पार्वती को ढूंढते ढूंढते उस तक पहुंच जाती है और पार्वती के साथ किसी अनजान लड़के को देख वो घबरा जाती है और पार्वती को डांटते हुए कहती है, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि बिना मुझसे पूछे घर से बाहर मत निकला करो और आधी रात को किसी अनजान व्यक्ति से बातचीत करना कोई अच्छी बात नहीं है। तुम कैसे किसी पर भरोसा कर सकती हो? तभी विवेक कहता है,
आंटी, मैं कोई बुरा इंसान नहीं हूँ, मैं तो बस आपकी बेटी से प्यार करता हूँ।
चुप करो तुम और चुपचाप अपने घर चले जाओ, नहीं तो किसी जंगली जानवर का शिकार हो जाओगे। ऐसा कहकर गायत्री पार्वती को खींचकर घर ले जाती है और फिर दोनों सो जाते हैं। अगली सुबह गायत्री जब खाने की चीजें लेने बाहर जाती है तो पार्वती भी घूमने निकल जाती है। उसे दोबारा से विवेक मिल जाता है। वो कहती है, तुम यहाँ? तुम्हें पता कैसे चलता है कि मैं इस समय घर से बाहर निकली हूँ?
शायद ये मेरा तुम्हारे प्रति प्यार है जो मुझे यहाँ खींच कर ले आता है।
विवेक की बातों से पार्वती शर्मा जाती है और कहती है, अच्छा मैं चलती हूँ, अगर माँ ने दोबारा देख लिया तो फिर से डांट पड़ेगी। इसी तरह कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन गायत्री अपनी बेटी पार्वती से नजरें चुराकर जंगल के एक कोने में जाती है और अपने अर्धनागिन रूप में आ जाती है। तभी पार्वती की तलाश में आया विवेक गायत्री को अर्धनागिन रूप में देख लेता है, जिसके बाद वो भागते हुए पार्वती को बुलाकर लाता है और उसके माँ की सच्चाई उसे दिखाते हुए बोलता है,
ये देखो, तुम्हारी माँ कोई साधारण औरत नहीं है, बल्कि वो एक नागिन है। क्या तुम्हें इस बारे में सब कुछ पता था?
पार्वती ये सब देखकर खुद भी बहुत हैरान थी, इसलिए वो विवेक के सवालों का जवाब ना देकर अपनी माँ के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। उसको वहाँ देखकर गायत्री हैरान रह जाती है और अपने इंसानी रूप में आकर बोलती है, पार्वती बेटा तुम यहाँ क्यों आई? और ये लड़का तो वही है ना जो उस रात तुम्हारे साथ था? आप ये सब छोड़िए, आप मुझे ये बताइए कि आप कौन हैं? आपने बचपन से लेकर आज तक मुझसे सच छुपाया। आप एक इच्छाधारी नागिन हैं, इसका मतलब आप मेरी माँ नहीं हो सकती। मैं आपकी सौतेली बेटी हूँ ना। आपने मुझे बचपन से मेरे माँ बाप से दूर इस जंगल में रखा ताकि मैं आपका अकेलापन दूर कर सकूं। शर्म आती है मुझे आपको अपनी माँ कहते हुए। ऐसा नहीं है मेरी बच्ची, मैं तुझसे बहुत प्यार करती हूँ, तुझे कुछ हो ना जाए इसलिए बाहरी दुनिया में जाने के लिए रोकती हूँ और मैंने तुमसे अपने नागिन होने की सच्चाई भी इसलिए छुपाई। कोई प्यार व्यार नहीं करती हो आप मुझसे, झूठ बोल रही हो तुम। जा रही हूँ मैं यहाँ से, हमेशा के लिए आपसे दूर, कभी दोबारा आपके पास वापस नहीं आऊंगी। गायत्री को भला बुरा बोलकर पार्वती विवेक के साथ जंगल से बाहर शिव मंदिर की ओर चली जाती है। शिव मंदिर पहुंचकर वो शिवजी से अपना दुख बयां करने लगती है। तभी वहां पुजारी जी आ जाते हैं और उसकी बातें सुनकर उससे बोलते हैं,
बेटी, जब तुम अपनी माँ की सच्चाई सुनोगी तो तुम्हें अपने कहे शब्दों पर शर्म आएगी।
पुजारी जी पार्वती को सब सच बताते हैं कि उसको मंदिर में कोई लावारिस छोड़ गया था और गायत्री ने उसकी माँ ना होते हुए भी उसका पालन पोषण किया और उसको कभी भी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। ये सब सुनकर पार्वती और विवेक की आंखों में आंसू आ जाते हैं, जिसके बाद पार्वती बोलती है, जाने अनजाने में मैंने माँ से ना जाने क्या क्या बोल दिया। उन्होंने तो आज तक मुझे हर खतरे से बचा कर रखा, कभी मुझे अकेला नहीं छोड़ा और आज मैं उनको ही अकेला छोड़कर आ गई। नहीं, मैं अभी जाकर अपनी माँ से माफी मांग लूंगी। पार्वती भागते हुए जंगल की ओर जाती है और अपने घर में देखती है तो वहाँ गायत्री नहीं होती। हर जगह ढूंढने पर उसे गायत्री एक गुफा के आगे बैठकर रोती हुई दिखती है। पार्वती तुरंत उसके पास भागकर जाती है और माफी मांगते हुए कहती है, मुझे माफ कर दो माँ, मुझे पुजारी जी ने सब कुछ बता दिया कि किस प्रकार आप मुझे मंदिर से उठाकर लाई थी। मुझे माफ कर दो माँ, आज के बाद मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। गायत्री पार्वती को गले से लगा लेती है। वादा करो, आज के बाद मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाओगी। पार्वती गायत्री से वादा करती है कि वो उसे छोड़कर कभी नहीं जाएगी। उसके बाद गायत्री को पार्वती और विवेक के प्यार के बारे में पता चलता है तो वो उन दोनों की शादी करवा देती है। फिर वो तीनों जंगल में ही अपना जीवन हंसी खुशी व्यतीत करने लगती।